हेलो एवरीवन, स्वागत है आपका Pathshala Rishikesh के यूट्यूब चैनल पर। दोस्तों, एक खबर वायरल हो रही है जो उत्तर प्रदेश पुलिस से संबंधित है। जैसे आप उत्तराखंड कांस्टेबल की तैयारी करते हैं, वैसी उत्तर प्रदेश पुलिस में भी कांस्टेबल भर्ती हुई थी जिसका पेपर लीक हो गया था। अब मामला यह है कि उत्तर प्रदेश पुलिस की तरफ से एक लेटर वायरल चल रहा है वहाँ पर, जिसमें आउटसोर्सिंग से पुलिस की भर्ती की बात हो रही है। अग्निवीर वीर का भी इसमें जिक्र करके ये वायरल किया जा रहा है कि जैसे अग्निवीर की भर्ती की गई थी, ऐसे ही उत्तर प्रदेश में अब जो भर्ती होगी वो आउटसोर्सिंग से होगी और वो भी पुलिस की भर्ती, मतलब न्याय व्यवस्था अब आउटसोर्सिंग और संविदा से होगी। तो इस पर बवाल हो गया है। अब यूपी पुलिस ने इस पर सफाई जारी करी है, क्या सफाई दी है उस पर भी हम बात करेंगे। आपको पता है कि उत्तराखंड में भी पुलिस भर्ती का इंतजार हो रहा है। उत्तर उत्तराखंड में पुलिस एसआई की भर्ती का भी अभी इंतजार है, पुलिस कांस्टेबल में वेटिंग का भी अभी इंतजार है। और ऐसे में ये आउटसोर्सिंग की खबर, आपको पता है कि सरकार कहीं ना कहीं, चाहे वो केंद्र की हो राज्य की सरकार हो, एक दूसरे से जुड़ करके कई सारे फैसले लेती है। अगर यूपी के अंदर ऐसे फैसले लिए जा रहे हैं या ऐसा लेटर वायरल हो रहा है, अगर ये लेटर वायरल हुआ है तो देखो धुआं वहीं उठता है जहां पर थोड़ी सी आग लगी होती है। तो ऐसे ही धुआं नहीं उठा होगा, कुछ तो बात होगी, क्योंकि ऐसे ही मनचले तरीके से तो ये लेटर नहीं वायरल हो गया होगा। तो आउटसोर्सिंग के जरिए भर्ती की बात है, बड़ा मामला है ये, ठीक है, ये हो रहा है। अब आपको कमेंट में बताना है कि यार क्या पुलिस की भर्ती संविदा पर होनी चाहिए क्या? वैसे तो कोई भी भर्ती हो, लेकिन क्या पुलिस की भर्ती, न्याय व्यवस्था को लागू करने वालों की जो भर्ती है, क्या वो संविदा के रूप में होनी चाहिए? ये पुलिस का लेटर था। तो जब इस पर खूब बवाल हुआ, चाहे वो युवाओं की तरफ से हो, सोशल नेटवर्किंग साइट पे हो, चाहे वो विपक्षी दलों के द्वारा हो, तो पुलिस ने कहा है कि भैया हमने इस पत्र को खारिज कर दिया है, ये बिल्कुल और बिल्कुल एक कोरी कोरी अफवाह है। लेकिन बात वही है कि दोस्तों, कोरी अफवाह ऐसे ही नहीं उठती है, ये आपको ध्यान देना है। उत्तराखंड में भी कई बार मामला ऐसा होता है जब उत्तराखंड में पुलिस की भर्ती के लिए हमें बहुत लंबा इंतजार करना पड़ता है और भर्ती जब ठेके पर हो तो इसका कहना ही क्या। तो कहीं ना कहीं सरकार पर दबाव हर जगह से बनाना चाहिए कि देखो आपको ज़्यादा से ज़्यादा पदों पर सरकारी भर्ती करनी चाहिए, ना कि आपको ठेके पर भर्ती को दिया जाना चाहिए। ये हम उनसे रिक्वेस्ट ही कर सकते हैं। तो ये विपक्षी दल के जो नेता होंगे वहां पर, जो मतलब विपक्ष में होंगे संजय सिंह, उन्होंने बोला कि सुरक्षा के साथ ऐसा मजाक नहीं उड़ाना, ये सारी बातें हैं। उससे पहले गुजरात का मॉडल, बिल्कुल गुजरात में भी यही मॉडल है कि वहां पर कई सारे पुलिसकर्मी अलग अलग व्यवस्था को देखने के लिए ठेके पर रखे गए हैं। पुलिस ने क्या कहा? पुलिस का कहना है कि विवाद हुआ तो पुलिस ने कहा जब विवाद हो गया, इस कमेंट पे जब विवाद हो गया तो क्या गलती से लेटर जारी हो गया था, गलती से लेटर जारी हो गया था। उत्तर प्रदेश पुलिस, आपको पता होगा कि ये वही पुलिस विभाग है जिसको आपको थोड़ा सा ध्यान से देना चाहिए। अभी कुछ टाइम पहले ही पुलिस की भर्ती हुई थी दोस्तों, पुलिस की भर्ती हुई थी और वो पेपर लीक हो गया था। तो कहीं ना कहीं ये अपडेट है। हालांकि अब पुलिस ने कह दिया है कि ये जो पेपर लेटर था ये खारिज कर दिया गया, गलत लेटर था ये, जो भी पुलिस ने कहा है वो हम आपको बता रहे हैं। आप इस वीडियो पर क्या सोचते हैं, क्या पुलिस की भर्ती आउटसोर्सिंग के जरिए होनी चाहिए? आपको ये बताना है कमेंट सेक्शन में। और उत्तराखंड की पुलिस को लाने के लिए, उत्तराखंड पुलिस नई भर्ती लाने के लिए और क्या किया जाना चाहिए, उसको भी आपको कमेंट सेक्शन में हमें बताना है। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। हर अपडेट के लिए जुड़े रहें हमारे चैनल के साथ।